नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं शरीर के ये लक्षण बताते हैं कि आप जानलेवा कैंसर के शिकार हैं। बिल्कुल ना करें नज़रअंदाज। दोस्तों, आज के समय में शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो कि बीमारियों से पूरी तरह मुक्त होगा, वरना आज हर कोई शरीर से जुड़ी किसी न किसी समस्या से जूझ रहा है। लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत तो तब हो जाती है जब हम आए दिन नजर आती परेशानियों को नज़रअंदाज करते जाते हैं और एक दिन वो एक घातक बीमारी का रूप ले लेता है। वक्त न होने के कारण हम बहुत सी ऐसी समस्याओं को आम समस्या समझकर उसे नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि समस्या हमें अंदर ही अंदर खोखला करती जाती है और एक बड़ी बीमारी को जन्म दे देती है, जो कि कई बार इंसान की मौत का कारण भी बन जाती है। इन्हीं गंभीर बीमारियों में से एक है कैंसर। अक्सर लोगों को इस बात का अंदाजा नहीं हो पाता कि वे किस खतरनाक बीमारी से जूझ रहे हैं और वे आए दिन नजर आने वाली चेतावनियों को जैसे कि वायरल बुखार, सर्दी जुकाम, बदन दर्द आदि परेशानियों को सामान्य मानकर सहन करते जाते हैं और चिकित्सक को दिखाना जरूरी नहीं समझते। लेकिन हम आपको बता दें कि ये सभी परेशानियां कुछ ही दिनों में कैंसर का मुख्य कारण बन जाती है और इससे हमें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आइए आज हम जानेंगे कि कैंसर से पहले शरीर हमें किस किस तरह की चेतावनियां देता है। खांसते वक्त या फिर पेशाब में खून का आना। यदि आपको खांसते वक्त या फिर पेशाब के वक्त खून आता है तो समझ लीजिए कि ये कोई गंभीर मामला है। वैसे यूरिन में ब्लड आना दो बीमारियों की तरफ इशारा करता है, या तो आपको बवासीर है या फिर आपको कैंसर भी हो सकता है। अचानक वजन घटना। बिना किसी कोशिश या फिर डाइटिंग के आपका वजन अचानक घटने लगता है तो ये आपके लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ऐसा तभी होता है जब आपको किसी गंभीर बीमारी के होने की संभावना होती है। पेट में जलन व अपच। कई बार पाचन तंत्र ठीक से काम नहीं करता, जिसके कई कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर आपको लंबे समय से अपच या फिर पेट में जलन जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है तो आपको तुरंत किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह लेनी चाहिए। बदन दर्द व अकड़न। अगर आपको शरीर में अक्सर दर्द और अकड़न महसूस होती है तो समझ जाइए कि ये आने वाली किसी परेशानी के लिए सचेत करने की ओर इशारा है। और अगर आपका दर्द चार सप्ताह तक बरकरार है तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और चेकअप कराना चाहिए। वायरल बुखार। अगर आपको लंबे समय से बुखार है और उतरने का नाम नहीं ले रहा है तो ये आपके लिए चिंता का विषय है। ऐसे में किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह लें और इलाज करवाएं। हमेशा यह ध्यान रखें कि ज़्यादा समय तक बुखार रहना रक्त कैंसर की ओर इशारा भी करता है।
चर्म रोग। हार्मोन्स के बदलने से होने वाले बदलाव अधिकांश तौर पर व्यक्ति के चेहरे पर नजर आ जाते हैं, लेकिन शरीर के किसी और अंग पर लाल रंग के चकत्ते किसी अन्य बीमारी की ओर संकेत करते हैं। त्वचा पर लाल रंग के चकत्ते व बालों का न बढ़ना स्किन कैंसर, फेफड़े व गुर्दे का कैंसर भी हो सकता है। थकान। दिन भर या ज़्यादा काम करने से थकान हो जाना आम बात है, लेकिन बिना किसी कारण के ही अगर आप थकान महसूस करते हैं तो ये आपके लिए एक चिंता का विषय है। बेहतर होगा कि आप रहते इस कमजोरी व थकान का कारण पता करें। प्यारे दोस्तों, हमारे द्वारा बताए गए लक्षण सामान्य बीमारी के भी हो सकते हैं, इसलिए घबराए नहीं। धैर्य से काम लें और अपने नज़दीकी चिकित्सक से अवश्य परामर्श करें और समय रहते अपना इलाज अवश्य कराएं।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।